का SV children ACADEMY RAWLA Mandi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। बात करें कक्षा 11 की और विषय चल रहा है हमारा इतिहास। इतिहास में पाठ चल रहा है पांचवा, कौन सा चल रहा है जिसका नाम है यायावर साम्राज्य। विश्व का इतिहास है क्योंकि ग्यारहवीं क्लास के अंदर विश्व का इतिहास दिया और बारहवीं क्लास के अंदर भारत का इतिहास दिया, क्योंकि जब तक हम विश्व का इतिहास नहीं समझेंगे तब तक हमें भारत का इतिहास समझ नहीं आएगा, क्योंकि भारत का इतिहास भी कहीं से स्टार्ट होता है, वो विश्व से कहीं ना कहीं संबंध होता है। कहाँ से विश्व से स्टार्ट हुआ, फिर भारत में कैसे इस्लाम धर्म फैला, कैसे चंगेज खां के वंशज फैले, इन सब की प्रक्रिया, कैसे सिकंदर आया, भारत में नाम सुना ना, ये सारी। तो जब हम ग्यारहवीं क्लास की इतिहास पढ़ेंगे तो बारहवीं में जाके हमें इतिहास समझ में आएगी। इसलिए स्पेशल ग्यारहवीं क्लास के अंदर ये विश्व का इतिहास होता है। और आपको पता है अभी आप दसवीं क्लास में पढ़ के हो, आपने चौथा पार्ट पढ़ा होगा, चौथा पार्ट आपने विश्व का इतिहास पढ़ा ना, फ्रांसीसी क्रांति है, उसके अलावा जैसे इसमें भी क्रांतियाँ पढ़ी थी, जैसे फ्रांसीसी क्रांति को आपने पढ़ लिया, उसके अलावा आपने हिटलर को पढ़ा था, नेपोलियन को पढ़ा था, बिस्मार्क को पढ़ा था, ये ये चीज़ें यंग इंडिया आपने पढ़ा था। वो तो एक ही पार्ट था, देखो आपको थोड़ा सा मुश्किल लगा होगा, लेकिन यहाँ सारे पार्ट विश्व के हैं, इसको समझ में आ जाएगा, क्योंकि पूरे साल पढ़ोगे तब आपकी सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। और फिर बारहवीं क्लास में पूरा भारत का इतिहास है, वो इससे रिलेटिव है, क्योंकि क्लासें क्या होती है, जैसे हम पढ़ते हैं ना नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं, तो स्टेप टू स्टेप सिलेबस दिया होता है कि नौवीं में क्या करना है, दसवीं में क्या करना है, बारहवीं में क्या करना है, वैसे वैसे। तो इस प्रकार आपका जो, क्योंकि आप दसवीं क्लास में एक ही किताब पढ़ के आए हो, अब यहाँ पे थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है क्योंकि विश्व का इतिहास सारा देश का है, तो इसको आराम से बढ़िया तरीके से घर पे ना एक बार मैं पढ़ा दूँ, उसके बाद में किताब से फिर पढ़ा करूँ, और फिर अपने पढ़ेंगे जब विद्यालय लग जाएगा। तो तीन और फिर टेस्ट होंगे और वगैरह होंगे, चार से पाँच बार अगर एक साल में हमने पढ़ लिया तो हमारे पूरे याद हो जाएगा। और याद कौन कौन करना है, मुख्य मुख्य बातें याद करनी है। तो स्टार्ट है मंगोलों की सामाजिक और राजनीतिक पृष्ठभूमि। मंगोलों की सामाजिक व राजनीतिक पृष्ठभूमि। मंगोल विविध जन समुदाय का एक निकाय था, एक मंगोल जाति थी मंगोलिया से, मैंने ऊपर चित्र दिखाया था ना अभी आपको, देखा था क्या आपने, नीचे आ जाएगा शायद, ये रहा, ये मंगोल साम्राज्य, यानी चीन के पास यहाँ पे मंगोल देश है एक, तो वो मंगोल साम्राज्य हो जाएगा। अब इसके बारे में सारी चर्चा पढ़ते हैं, क्या है क्या नहीं है। मंगोल विविध जन समुदाय का एक निकाय था। ये लोग पूर्व में तातार, खितान और मंचू लोगों से और पश्चिम में तुर्की कबीलों से भाषागत समानता होने के कारण परस्पर संबंधित थे। यानी एक दूसरे की भाषा मिलती हो, संस्कृति मिलती हो, धर्म मिलता हो, तो उससे संबंध हो जाता है। कुछ मंगोल पशुपालक थे, पशु चराते थे। कुछ शिकारी संग्राहक थे, यानी शिकार करते थे। पशुपालकों में घोड़े, भेड़ों और कुछ हद तक अन्य पशुओं जैसे बकरी और ऊंट को भी पालते थे। यानी जैसे जैसे जलवायु स्थिति होती थी वैसे वैसे पालते थे। इनका यायावरीकरण मध्य एशिया की चारण भूमि में हुआ। ठीक है, इनका साम्राज्य विस्तार कह सकते हैं। धीरे धीरे इनकी उत्पत्ति कैसे हुई, कैसे विकास हुआ।
जो आज के आधुनिक मंगोली या राज्य का भूभाग है। इस क्षेत्र का परिदृश्य आज जैसा ही अत्यंत मनोरम है, अत्यंत और क्षितिज अत्यंत विस्तृत और लहरिया मैदानों से घिरा था, जिसके पश्चिम भाग में अल्ताई पहाड़ों की बर्फीली चोटियाँ थी। ठीक है, बर्फीली चोटियाँ थी, बर्फीली मतलब बर्फ से ढकी हुई चोटियाँ। दक्षिण भाग में शुष्क गोबी का मरुस्थल। आपसे पूछे विश्व में गोबी का मरुस्थल कैसे? गोबी का मरुस्थल का मतलब है गोभी के आकार का मरुस्थल है, ठंडा ठंडा मरुस्थल है, बर्फ का मरुस्थल है। यानी जैसे अपने कई बार बादलों में कहते हैं ना कि देखो गोभी बन गई, वैसे ही क्या है मंगोलिया के अंदर बर्फ के पठार है, बर्फ की मरुस्थल है जो गोभी के आकार के, इसलिए गोबी मरुस्थल कहते हैं। इसके उत्तर और पश्चिम क्षेत्र में ओनोन और सेलेंगा जैसी नदियों और बर्फीली पहाड़ियों से निकले सैकड़ों झरनों के पानी से सिंचित हो रहे हैं। पशु चारण के लिए यहाँ अनेक हरी घास के मैदान है और प्रचुर मात्रा से सिंचित हो रहे हैं। पशु चारण के लिए अनेक हरी घास के मैदान और प्रचुर मात्रा में छोटे मोटे शिकार अनुकूल ऋतुओं में उपलब्ध हो जाते थे। शिकारी संग्राहक लोग पशुपालक कबीलों के आवास क्षेत्र के उत्तर में साइबेरियन वनों में रहते थे। अब ये देखो चित्र, ओनोन नदी के मैदान में बाढ़, ये ओनोन नदी है, ठीक है, ये ओनोन नदी आ गई। अब यहाँ क्षेत्र देखो, ये हो गया, ये हो गया, यहाँ ये घास के मैदान है, तो यहाँ पशुचारण किया जाता है खूब सारा, खेती भी हो सकती है इसके पास। ये नदी है, ध्यान रखना, नदी तो देखी है ना आपने, नदियाँ, गंगा नदी है अपनी, वैसी दूसरे देशों में। वे पशुपालक लोगों की तुलना में अधिक गरीब होते थे, क्योंकि बस काम था पशु पालना और दूध पी लेना और खाना वगैरह खा लेना, बस इतना ही काम होता था, या पशु को छोटे मोटे तरीकों से बेचा जाता था। ग्रीष्म काल में पकड़े गए जानवरों की खाल के व्यापार से उनका जीविकोपार्जन होता था। खाल बेचते थे, खाल समझते हो, चमड़ा। इस पूरे क्षेत्र के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बहुत अंतर पाया जाता था। कठोर और लंबे शीत के मौसम के बाद अल्पकालीन और शुष्क गर्मियों की अवधि आती थी। ठीक है, अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बहुत अंतर पाया जाता है। कठोर और लंबे शीत के मौसम के बाद अल्पकालीन और शुष्क गर्मियों की क्या आती थी, अवधि आती थी। चारण क्षेत्र में, चारण क्षेत्र का मतलब जहाँ पशु चराते थे, साल की सीमित अवधियों में ही कृषि करना संभव था, परंतु मंगोलों ने अपने पश्चिम के तुर्कों के विपरीत कार्य को नहीं अपनाया, यानी किसको नहीं अपनाया, कृषि कार्य को। नहीं पशुपालकों, नहीं शिकारी संग्राहक को, को की अर्थव्यवस्था घने आबादी वाले क्षेत्रों का भरण पोषण करने में समर्थ थी। परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में कोई नगर नहीं उभर पाए, क्योंकि जो सिस्टम था पशुचारण वही चलता रहा, तो नगरों का विकास नहीं हुआ। मंगोल तंबुओं और जरों में निवास करते थे। तंबू होते ना, तंबू तान के रहना, वहां निवास करते थे। और जरों यानी जैसे घास फूस से बनाया हुआ होता था, उनमें निवास करते थे। और अपने पशुधन के साथ शीतकालीन निवास स्थल से ग्रीष्मकालीन चारण भूमि की ओर चले जाते थे। यानी जहाँ ठंड होती थी तो वो गर्म गर्म स्थान पे चले जाते थे, और गर्म होती थी तो ठंडे स्थान पर, ऐसे फिक्स नहीं रहते थे वो।
नर जाति और भाषाई संबंधों ने मंगोल लोगों को परस्पर जोड़े रखा। नर जाति यानी नर मनुष्य की जाति और भाषाई संबंधों ने। पर उपलब्ध आर्थिक संसाधनों में कमी होने के कारण उनका समाज अनेक पितृपक्षीय वंशों में विभाजित था। धनी परिवार विशाल होते थे। उनके पास अधिक संख्या में पशु और चारण भूमि होती थी। पशु चरा, पशु होते थे और चराने वाली भूमि होती थी। इस कारण उनके अनेक अनुयायी होते थे और स्थानीय राजनीति में उनका अधिक दबदबा होता है। सीधी बात है, जिसके पास पैसा होता था, खूब गरीब अमीर होता था, उसका दबदबा होता ही था, आज भी होता है। समय समय पर आने वाली प्राकृतिक आपदाओं जैसे भीषण शीत ऋतु के दौरान एकत्रित की गई शिकार सामग्री और अन्य भंडार में रखी हुई सामग्री समा, समाप्त हो जाने की स्थिति में अथवा वर्षा न होने पर घास के मैदानों के सूख जाने पर चारागाहों की खोज में भटकना पड़ता था। अब एक टाइम तो रहता था नहीं, कई बार इतनी बर्फ़ पड़ती थी कि उन्हें खाने के लिए कुछ मिलता ही नहीं था और यह इतना सूखा पड़ता था कि घास ही सूख जाती थी, तो इधर उधर उन्हें भटकना पड़ता था, घुमक्कड़ जीवन बिताना पड़ता था। इस दौरान उनमें संघर्ष होता था, पशुधन को प्राप्त करने के लिए वे लूटपाट भी करते थे। सीधी बात है, गरीबी आएगी और कमी आएगी तो एक दूसरे के लूटपाट करेंगे, चोरी करेंगे या फिर पशुचारण के लिए जो जगह है उसके लिए लड़ेंगे। प्राय परिवारों के समय आक्रमण करने और अपनी रक्षा करने तो अधिक शक्तिशाली और संपन्न कुलों से मित्रता कर लेते थे कई तो, और परिसंघ बना लेते थे, चारों ओर यानी संघ बना लेते थे। कुछ अपवादों को छोड़कर ऐसे परिसंघ प्राय बहुत छोटे और अल्पकालीन होते थे। मंगोल और तुर्की कबीलों को मिलाकर चंगेज खां द्वारा बनाया गया परिसंघ पांचवीं शताब्दी की अटीला यानी मृत्यु चार सौ तिरपन तक बनाए गए परिसंघ के बराबर था। अटीला के बनाए गए परिसंघ के विपरीत चंगेज खां की राजनीतिक व्यवस्था बहुत अधिक स्थायी रही, यानी लंबे समय तक चली, अपने संस्थापक की मृत्यु के बाद भी कायम रही। यह व्यवस्था इतनी स्थायी थी कि चीन, ईरान, यूरोप, पूर्वी यूरोपीय देशों की उन्नत शास्त्रों से लैस विशाल सेनाओं का मुकाबला करने में सक्षम थी। मंगोलों ने इन क्षेत्रों में नियंत्रण स्थापित करने के साथ ही जटिल कृषि अर्थव्यवस्थाएँ, नगरीय आवासों, स्थानबद्ध समाजों का बड़ी कुशलता से प्रशासन किया। मंगोलों के अपने सामाजिक अनुभव और रहने के तौर तरीके इनसे बिल्कुल ही भिन्न थे। यद्यपि यायावरी सामाजिक और राजनीतिक संगठन कृषि जो कृषि अर्थव्यवस्था से बहुत भिन्न थे, पर ये दोनों समाज एक दूसरे की व्यवस्था से क्या थे, अनभिज्ञ नहीं थे। वास्तव में स्टेपी क्षेत्र में संसाधनों की कमी के कारण, स्टेपी घास के मैदान है, ध्यान रखना, यूरोप और एशिया के बीच का जो क्षेत्र है ना स्टेपी, जहाँ मंगोल, चीन और ये यहाँ स्टेपी घास के मैदान है, स्टेपी क्षेत्र है और वहाँ घास होती है तो उन्हें स्टेपी घास कहते हैं। संसाधनों की कमी के कारण मंगोलों और मध्य एशिया के यायावरों को व्यापार और वस्तु विनिमय के लिए उनके पड़ोसी चीन के स्थायी निवासियों के पास जाना पड़ता था। वस्तु विनिमय क्या होता था, पहले मुद्रा नहीं चलती थी, जैसे पैसे दे दिए आज और वस्तु ले ली, पहले वस्तु के बदले वस्तु दी जाती थी, जिसको जो जरूरत होती ना वो उसके बदले ले लेता था।
अब यह व्यवस्था दोनों पक्षों के लिए लाभकारी थी। यायावर कबीले खेती से प्राप्त उत्पादों और लोहे के उपकरणों को चीन से लाते थे, ठीक है, और घोड़े, फर और स्टेपी में पकड़े गए शिकार का वो क्या करते थे, विनिमय करते थे, यानी बेच विनिमय करते थे। जैसे इनके पास घोड़े होते थे और कोई शिकार होता था वो बेच देते थे, उसके बदले वो खेती से प्राप्त कोई उत्पाद होता था यानी फसल वगैरह होती थी वो खरीदते थे और लोहे के उपकरण चीन से लाते थे, तो बदले में हो गया ना। उन्हें वाणिज्यिक क्रियाकलापों में काफ़ी तनाव का सामना भी करना पड़ता था, कई बार कई बार घाटा भी लगता था, यानी बहुमूल्य वस्तु देनी पड़ती थी और न के बराबर कोई वस्तु होती थी उसे खरीदनी पड़ती थी, क्योंकि दोनों पक्ष अधिक लाभ प्राप्त करने के होड़ में बेधड़क सैनिक कार्रवाई भी कर बैठते थे कई बार। जब मंगोल कबीलों के लोग साथ मिलकर व्यापार करते तो वे अपनी चीनी पड़ोसियों को व्यापार में बेहतर शर्त रखने के लिए मजबूर करते थे। कभी-कभी ये लोग व्यापारिक संबंधों को नकार केवल कर केवल लूटपाट करने लगते थे। कई बार इनका काम होता था लूटपाट। मंगोलों का जीवन अस्त व्यस्त होने पर भी इन संबंधों में बदलाव आता था। ऐसी स्थिति में जो चीनी लोग हैं, चीनी लोग मतलब चीन वाले, चीनी लोग अपने प्रभाव का प्रयोग स्टेपी क्षेत्र में बड़े आत्मविश्वास से करते थे। इन समीपवर्ती झड़पों से स्थायी समाज कमजोर पड़ने लगा। उन्होंने कृषि को अव्यवस्थित कर दिया और नगरों को लूटना शुरू कर दिया। दूसरी ओर यायावर लूटपाट कर संघर्ष क्षेत्र से दूर भाग जाते थे, जिससे उन्हें बहुत कम हानि होती थी। अपने संपूर्ण इतिहास में चीन को इन यायावरों से विभिन्न शासनकालों में बहुत अधिक क्षति पहुँची। यहाँ तक कि आठवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व से ही प्रजा की रक्षा के लिए चीनी शासकों ने किलेबंदी करना शुरू कर दिया। किलेबंदी यानी साम्राज्य, जैसे चीन बड़ा है, आज भी चीन है ना, भारत की सीमा पर आता है और जगह लेने चाहता तो चीन पहले की ये परंपरा चल रही है, किलेबंदी शुरू कर देता था, अपना अधिकार जमाना शुरू कर देता था। तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व इन किलेबंदियों का एकीकरण सामान्य रक्षात्मक ढांचे के रूप में किया गया, जिसे चीन की महान दीवार के रूप में जाना जाता है। कहते हैं ना, सबसे बड़ी महान दीवार चीन की है, यानी दीवार बना दी उन्होंने। उत्तरी चीन के कृषक समाजों पर यायावरों द्वारा लगातार हुए हमलों और उनसे पनपते अस्थिरता और भय का एक प्रभावशाली चाक्षुष साक्ष्य था। अब देखिए चीन की महान दीवार, ये देखो ये दीवार है, इन्होंने दीवार बना दी। अब ये क्षेत्र किसका हो गया? ये क्षेत्र स्पेशल चीन का हो गया। इन्होंने आज भी चीन की दीवार है ये अंदर, यानी यहाँ पे कोई नहीं आता था, सिर्फ चीनों का ये अधिकार होता था। चीन की महान दीवार धारणा विश्व की सबसे बड़ी दीवार है चीन की महान दीवार, लगभग 2500 से 2800 किलोमीटर है। फिर पूछना भारत की महान दीवार बताओगे तो क्या बताओगे? कुंभलगढ़ में एक दीवार है 36 किलोमीटर की, कुंभलगढ़ दुर्ग है ना, उसमें दीवार है सिर्फ 36 ही किलोमीटर की, उसको भारत की महान दीवार कहते हैं। और चीन की और विश्व की महान दीवार देखो 2800 किलोमीटर लंबी है।
अब देखो चंगेज खां का जीवन वृत्त। चंगेज खां नाम पढ़ा ना पहले। चंगेज खां का जन्म ग्यारह सौ बासठ ईस्वी के आसपास आधुनिक मंगोलिया, मंगोलिया देश है आज, के उत्तरी भाग में ओनोन नदी, अभी देखा था आपने, निकट हुआ। इसका प्रारंभिक नाम तेमुजिन था। प्रारंभिक नाम क्या था? तेमुजिन था। उसके पिता का नाम यूसेजई था, जो कियात कबीले का मुख्य था। कियात अलग अलग पास पास में क्षेत्र है। ये एक परिवारों का समूह था जो बोर्जिगित कुल से संबंधित था। उसके पिता की अल्पायु में ही हत्या कर दी गई थी। अल्पायु का मतलब छोटी, जब इसकी आयु छोटी थी तब हत्या कर दी। और उसकी माता ओलुन इक्के ने तेमुजिन और उसके सगे और सौतेले भाइयों का लालन पालन बड़ी कठिनाई से किया। 1170 का दशक विप्रायों से भरा हुआ था, यानी विपता से भरा था। तेमुजिन का अपहरण कर उसे दास बना लिया गया। पहले दास बनाते थे लोगों, यानी मानव को पकड़कर दास बनाकर उसको रोटी के बदले काम करवाया जाता था। और अपनी पत्नी को, अच्छा फिर क्या दास बना लिया और उसकी पत्नी बोरटे का भी विवाह के उपरांत अपहरण कर लिया गया। अपनी पत्नी को छुड़ाने के लिए उसने लड़ाई लड़नी पड़ी। विपत्ति के इन वर्षों में भी वह अनेक मित्र बनाने में कामयाब रहा। नवयुवक बोगुरचू उसका प्रथम मित्र था और सदैव एक विश्वस्त साथी के रूप में उसका साथ रहा। उसका सगा भाई आंडा यानी जमुका भी उसका, आंडा ये सगे भाई को कहते हैं, एक विश्वसनीय मित्र था। तेमुजिन ने केराइट लोगों के शासक शासन और अपने पिता के वृद्ध सगे भाई तुगरिल उर्फ ओंग खान के साथ पुराने रिश्तों की पुनर्स्थापना की। यद्यपि जमुका उसका पुराना मित्र था, बाद में उसका शत्रु बन गया। 1180 और 1190 के दशकों में तेमुजिन ओंग खान का मित्र रहा और उसने इस मित्रता का इस्तेमाल जमुका जैसे शक्तिशाली प्रतिद्वंदियों को परास्त करने के लिए किया। जमुका पहले देखो दोस्त था, सगे भाई जैसा था, अब क्या हो गया प्रतिद्वंदी। जमुका को पराजित करने के बाद तेमुजिन में काफी आत्मविश्वास आ गया। तेमुजिन समझते हो ना किसका नाम है, चंगेज खां का। और वह अन्य कबीलों के विरुद्ध युद्ध के लिए निकल पड़ा। उनमें से उसके पिता के हत्यारे शक्तिशाली तातार केराइट और खुद ओंग खान इसके विरुद्ध उसने 1203 में युद्ध छेड़ लिया। 1206 में शक्तिशाली जमुका और नेमन लोगों को निर्णायक युद्ध से पराजित करने के बाद तेमुजिन स्टेपी क्षेत्र की राजनीति में सबसे प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में उभरा। उसकी इस प्रतिष्ठा को मंगोल कबीले के सरदारों की एक सभा जिसे कहते थे कुरिल तलाई में मान्यता मिली और चंगेज खान समुद्री खान या सार्वभौमिक शासक की उपाधि के साथ मंगोलों का महानायक ग्रेट खान हो गया। अब नाम बदल गया ना, इसको पहले क्या कहा, समुद्री खान, फिर सार्वभौम शासक और बाद में ये नाम हो गया चंगेज खान। 1206 में कुरुतलाई से मान्यता मिलने से पूर्व चंगेज खान ने मंगोल लोगों को एक सशक्त अनुशासित सैन्य संगति के रूप में पुनर्गठित कर लिया।
जिससे उसके भविष्य में किए गए सैन्य अभियानों की सफलता एक प्रकार से तय होगी। उसकी पहली मंशा चीन पर विजय प्राप्त करने की थी, जो उस समय तीन राज्यों में विभक्त था। वे थे उत्तरी पश्चिमी प्रांतों के तिब्बती मूल के सी सी सियालोंग, जरचेन लोगों के चिन राजवंश जो पैकिंग से उत्तरी चीन क्षेत्र का शासन कर रहे थे, सुंग राजवंश जिनके आधिपत्य में दक्षिणी चीन था। 1209 में सी सिया लोग परास्त हुए। 1213 में चीन की महान दीवार का अतिक्रमण हो गया। 1215 में पैंकिंग नगर को लूटा गया। चीन वंश के विरुद्ध 1234 तक लंबी लड़ाई चली, जिस पर चंगेज खां अपने अभियानों की प्रगति से खूब संतुष्ट था। इसलिए उस क्षेत्र के सैनिक मामले अपने अधीनस्थों की देखरेख में छोड़कर 1206 में मंगोलिया स्थित अपनी मातृभूमि में लौट आया। ठीक है, इसके बाद में अगले वीडियो में पढ़ेंगे, काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। तो कल हम पढ़ेंगे 1218 के बाद में चंगेज खां ने क्या किया।